Hello friends and welcome दोस्तों, Vishesh Gyan के वीडियो सेशन में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों मैं आपके समक्ष उपस्थित हूँ नए वीडियो के साथ जो Communication Skills से रिलेटेड है और ये कम्युनिकेशन स्किल का Part-30 है, यानी कि 30वां नंबर वीडियो। इसके पहले मैंने 29 वीडियो बनाई है जो कम्युनिकेशन स्किल पे आधारित है और इसमें मैंने बेसिक से लेकर एडवांस लेवल के कंसेप्ट को क्लियर किया है। दोस्तों मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इसको नहीं देखे हैं तो कृपया इन videos को देख लीजिए ताकि आप अपने कम्युनिकेशन स्किल में इसको अप्लाई कीजिए और आप कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव कीजिए। तो दोस्तों ये जो वीडियो है हमारा, ये है last video communication skill course का, जो कि है डिस्कस करेगा कि how to become a good communicator, आपको अच्छे Communicator बनने के लिए क्या-क्या करनी चाहिए। तो इसका जो टॉपिक है मैं बताऊंगा ट्रेट्स ऑफ GoodCommunicator, जो GoodCommunicator में क्या लक्षण होते हैं, क्या गुण होते हैं, guidelines to become a good communicator, आपको एक GoodCommunicator बनना है, गुड वक्ता बनना है, गुड कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करना है तो उसके लिए क्या-क्या गाइडलाइंस हो सकते हैं। उसके बाद मैं एथिकल कम्युनिकेशन के बारे में बात करेगा और लास्ट में मैं बताऊंगा कि ट्रैप्स ऑफ एथिकल कम्युनिकेशन, जो एथिकल कम्युनिकेशन के ट्रैप हैं वो क्या हैं, और tools for doing right thing, जो अच्छे काम को करने के लिए क्या-क्या टूल्स हो सकते हैं, क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो दोस्तों मैं आपके पास जो बताने जा रहा हूँ ये है कि ट्रेट्स पहले GoodCommunicator, GoodCommunicator के क्या लक्षण होते हैं। जो आप GoodCommunicator किसको बोलते हैं, GoodCommunicator हम उसको बोलते हैं जो अपने कम्युनिकेशन को अच्छे ढंग से प्रस्तुत करे, अच्छे ढंग से करे, ताकि उसको जो रिसीवर है उसको अच्छे से समझे और उस पर अच्छे से एक्नॉलेजमेंट दे, फीडबैक दे, तभी हमारा कम्युनिकेशन प्रोसेस जो है कंप्लीट हो जाए। तो इसी को हम बोलते हैं GoodCommunicator या इफेक्टिव कम्युनिकेशन। तो दोस्तों जो GoodCommunicator उनके क्या क्या लक्षण होते हैं, परसेप्टिव होते हैं, इन कंट्रोल में होते हैं, क्रेडिबल होते हैं, कंजेंशियल होते हैं और प्रिसाइज होते हैं। ये मेजर इंपॉर्टेंट गुण है जो क्या होते हैं, जो GoodCommunicator हैं उनके होते हैं। अब क्वेश्चन है कि guidelines to become a good communicator, क्या क्या GoodCommunicator बनने के लिए क्या गाइडलाइंस हो सकता है। देखिए adopt an audience centred approach. देखिए आपको एक ऑडियंस सेंटर जिस टॉपिक पे बात करना है, जिस कॉमन पॉइंट को आपको रखना है, वो किससे बोलना है और क्या है, उसको ध्यान में रखकर ही आपको एडॉप्ट करना है इन चीज़ों को, तभी आप कर सकते हैं। फोस्टर ओपन कम्युनिकेशंस, फोस्टर्स का मतलब होता है कि to encourage something to develop, जो ओपन कम्युनिकेशन है उसको क्या है आपको फोस्टर करना होगा। उसके बाद फिर है क्रिएट क्लीन इफिशियंट मैसेज, जो आपके जो मैसेज है उसको क्लीन रखना पड़ेगा, क्लियर रखना पड़ेगा ताकि लोगों को अच्छे से समझ पाए। और गिव अप लेजीनेस, जो आपको आलसीपना है ना उसको दूर करना पड़ेगा, तभी जाके आप GoodCommunicator बन सकते हैं। और लास्ट है be ethical in your communication, अपने कम्युनिकेशन में एथिकल होना पड़ेगा, एथिक्स को ध्यान में रखते हुए भी आपको कम्युनिकेशन करना पड़ेगा। तो ये जो है जो पांच मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया, यानी कि guidelines to become a good communicator.
अगर हम बात करें तो बिगेस्ट बैरियर क्या है हमारा जो कम्युनिकेशन क्या लेजीनेस है। लेजीनेस क्या होता है? आलसीपना होता है। टू बी बोला जाता है ना कि अगर आपको Communicator बनना है तो क्या है, हार्ड वर्क कीजिए। अगर आपको GoodCommunicator बनना है तो वेरी हार्ड वर्क कीजिए, और आपको एक इफेक्टिव Communicator बनना है तो वेरी वेरी हार्ड वर्क आपको करना पड़ेगा। बोला जाता है ना कि लिसनिंग भी होना है, लिसनिंग क्या है, एक मेजर रोल प्ले करता है कम्युनिकेशन का। अगर कम्युनिकेशन में आप लिसनिंग सही से नहीं करेंगे तो आप अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाए। तो लेजीनेस जो है क्या है, हमारे सभी रूट का क्या है, एक ये अवरोध पता पता पैदा करता है, रिलेक्टेंट है हमारे कम्युनिकेशन में। तो हमें लेजीनेस को हटाना पड़ेगा, लेजीपन को से दूर रहना पड़ेगा, एक्टिव होकर हमको कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, क्योंकि बिजर ये बैरियर है हमारे कम्युनिकेशन का। उसके बाद अब है कि becoming ethical in communication, ethical आपको कम्युनिकेशन में बनना पड़ेगा, एथिक्स को ध्यान में रख के आपको कम्युनिकेट करना पड़ेगा। तो दोस्त एथिक्स क्या होता है, एथिक्स के बारे में बोलते हैं कि ethics are the principle of conduct that govern a person और ग्रुप, यानी कि जो मोरली करेक्ट होगा उसी को हमको करना है, उसी को एथिक्स में ध्यान में रखकर काम को करना है। तो आप बोला जाए कि, कि commit to ethical communication. Ethical communication अगर आप करते हैं तभी आप जाके एक GoodCommunicator हैं। आप जो सभी रूल रेगुलेशंस को ध्यान में, मोरालिटी को ध्यान में रख के अगर आप कम्युनिकेट करते हैं, प्रिंसिपल को ध्यान में रख के करते हैं, किसी को, किसी के भी मोरल को, किसी के भी सम्मान को अगर ठेस नहीं पहुँचे उसके हिसाब से अगर बात करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, तभी जाकर आप एक GoodCommunicator हैं। तो फाइव कॉमन इथिकल ट्रैप्स है जिसमें आदमी फंस जाता है, जिस गलत धारणा बन जाता है, मिसकंसेप्शन हो जाता है। तो ये पांच जो इथिकल जो ट्रैप्स हैं वो क्या हैं? पहला है कि convincing yourself that no other choice exist, यानी कि द फॉल्स नेसेसिटी ट्रैप। आदमी एक गलत धारणा बन जाती है कि अपने आप को कन्विंस करने लगता है कि हमारे पास अब दूसरा चॉइस नहीं है इसके अलावा, ये समझ के वह काम करने लगता है, उससे ये समझ के आप कम्युनिकेट करने लगता है कि अब हमारे पास दूसरा ऑप्शन नहीं है, तो भी ये क्या एक ट्रैप है। दूसरा है the doctrine of relative fifth trap, यानी कि comparing your unethical behaviour with someone else even more unethical behaviour. क्या होता है कंपेयरिंग योर अनइथिकल, अब आप जब आपने कोई काम गलत करते हैं उससे आप उस किससे कंपेयर करते हैं जो ऑलरेडी गलत किया रहता है कि उसने किया तो मैं भी करूँगा, उसने भी तो ऐसे किया है, तो वो गलत किया इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी गलत करें, तो ये भी एक बहुत बड़ा ट्रैप है। उसके बाद रैशनलाइजेशन ट्रैप जो होता है वो क्या है, justifying unethical action with excuses. आपको एक्सक्यूज करना है कि नहीं ये है, ऐसे हो गया वैसे हो गया, इसके चलते भी आप फंस जाते हैं और अनइथिकल जो इथिकल ट्रैप्स वो जो है और अपन इथिकल कम्युनिकेशन के फॉर्म में आ जाते हैं। उसके बाद है कि द सेल्फ डिसेप्शन ट्रैप, यानी कि परसुएडिंग योर सेल्फ, जैसे एग्जाम्पल में बात के पाएंगे दैट ये lie is not really a lie, ये भी एक बहुत बड़ा कॉमन एथिकल ट्रैप्स है। उसके बाद the ends justify the means trap, Using unethical methods to accomplish a desirable goal, बोले ना कि अनएथिकल तरीका से आपकी आपका जो डिजायर है, आपका जो गोल है, आपका जो लक्ष्य है, उसको पूरा करने में लग जाते हैं। तो ये ध्यान नहीं देते हैं कि जो मेरा प्रोसेस है इस काम को करने का वो सही नहीं है, सही तरीका सही रूल के हिसाब से हम नहीं कर रहे हैं। तो ये दोस्तों ये पांच मेजर ट्रैप, कॉमन ट्रैप है जो हमारे एथिकल कम्युनिकेशन करने में बाधाएं पहुंचाते हैं और इसको हम आड़ में अनएथिकल कम्युनिकेशन करते हैं, एथिकल कम्युनिकेशन नहीं कर पाते हैं। तो इनको हमको ध्यान देने की ज़रूरत है। उसके बाद हम tools for doing the right things की बात करें तो कुछ ऐसे जैसे करें कि आप is action you are considering legal, पहले सोचिए कि आप काम करें क्या लीगल है। How you do see the problem if you were on the other side, मतलब आप अपने को उस जगह पर रख के देखिए कि अगर मैं वहाँ पे हूँ तो कैसा होगा। जब अब हम पहले ही जज कर लेते हैं कि नहीं वो गलत कर रहा है, पहले उसके साथ मतलब बोला जाता है कि उसके फ्रेम में जाइए और आप जज कीजिए कि क्या ये सही है कि गलत है। What alternate solution are available, इसके लिए क्या अलग कोई सोल्यूशन है, कोई मेथड है जिससे हम इस काम को कर सकते हैं। उसके बाद can you discuss the problem with someone you trust, आपने क्या किसी ऐसे आदमी से इस प्रॉब्लम को डिस्कस किया जिस पर आप विश्वास करते हैं, जिसको आप मानते हैं कि वो आपको सही गाइड करेगा, तो उससे डिस्कस करने की जरूरत है। How you do feel if your family, friends, employer और को वर्कर्स लर्न फॉर your action. अब मान लीजिए कि आप जो काम कर रहे हैं उससे आपके फैमिली पे, आपके कलीग पे, आपके जो साथ काम करने क्या क्या असर डालेगा, इसको भी सोचना चाहिए। तो यही है कि हम अपने जो टूल्स बोले कि जो हमको राइट काम करने में मदद करेगा, तो इस चीज़ों को ध्यान में रख के अगर आप ध्यान में रखिएगा तो आप कोई भी काम कीजिएगा तो मैक्सिमम चांसेज हैं कि आप सही स्टेप में कीजिएगा और वो सही होगा। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में जो डिस्कस किया वो मैंने बताया कि आपको GoodCommunicator कैसे बनना है और GoodCommunicator जो होते हैं उनके क्या-क्या लक्षण होते हैं। ऐसा वो जो परसेप्शन को ध्यान में रखते हैं, कंट्रोल में रहते हैं, वो देखते हैं कि हाँ हम कल्चर का क्या रोल है, सब चीज़ को ध्यान में रख के वो कम्युनिकेट करते हैं। एथिकल कम्युनिकेशन पे ध्यान देखते हैं कि काम करना इम्पोर्टेंट है, लेकिन उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि हम किस तरह से काम को कर रहे हैं। गलत कोई हम तरीका तो नहीं अपना रहे हैं, गलत कोई प्रोसेस तो नहीं है जिससे किसी को नुकसान है और हम रूल को और जो प्रिंसिपल है उसको हम तोड़ रहे हैं। तो ये चीज़ों को ध्यान में रखना होता है और ये GoodCommunicator जो होते हैं वो इस चीज़ को फॉलो करते हैं। उसके बाद में मैंने बताया कि जो आपको एक GoodCommunicator बनना है तो क्या कुछ गाइडलाइंस है, उसको मैंने एक्सप्लेन किया। फिर मैंने एथिकल कम्युनिकेशन के बारे में बताया, एथिकल कम्युनिकेशन के ट्रैप्स के बारे में एक्सप्लेन किया। फिर उसके बाद मैंने बताया कि जो आपको राइट थिंग्स करने के लिए क्या क्या टूल्स हो सकते हैं, क्या किन किन पहलू पर आप सोचकर सही तरीके से कोई काम को करेंगे। तो दोस्तों ये रहा हमारा कम्युनिकेशन स्किल का लास्ट वीडियो जो थर्टीन नंबर था। और मैं आपको फिर एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ और आपको रिमाइंड करना चाहता हूँ कि जो हमारा कम्युनिकेशन स्किल का एक कोर्स है जो एक ट्रेनिंग के फॉर्म में मैंने जो वीडियो बनाया है, जो 30 वीडियो का एक सीरीज है और हर वीडियो एक दूसरे से लिंक्ड है दोस्तों, तो आप इनको बार-बार देखिए, इनको शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ इसको डिस्कस कीजिए। और इसका फ़ायदा उठाना है आपको तो इस पर एक्शन लेना पड़ेगा, इसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। प्रैक्टिस करके इसको अपने आप कम्युनिकेशन इसमें स्किल में इसको लाना पड़ेगा, तभी आप, आप जाके अपने कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव कर पाइएगा। क्योंकि जब तक इसको आप प्रैक्टिकली अप्लाई नहीं कीजिएगा तब तक इसका फुली फ़ायदा आप नहीं उठा सकते, क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे लाइफ में। आपको सक्सेस बनना है तो कम्युनिकेशन स्किल पर काम करना पड़ेगा। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये जो videos है आपके लाइफ में कहीं ना कहीं किसी न किसी फॉर्म में लर्निंग में और आपके सक्सेस में फ़ायदा देगा और एडवांटेज देगा। तो दोस्तों आप फिर से मेरा रिक्वेस्ट है कि इनको देखिए और अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए। फिर हम मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने लाइफ को एंजॉय कीजिए। Thank you दोस्तों।